बुरे वो लोग नहीं जो ये कहते हैं कि तुम अपने सपनों को हासिल नहीं कर सकते बलकि बुरी वो सोच है जो इस बात को सच मानने लगती है सपने वो ही देखो जिसे पूरा कर सको जिसे पूरा करने के लिए आप महरत ना करो ऐसे सपने देखने का क्या फाइदा ज्यादातर लोगों के सपने इसलिए पूरे नहीं होते क्योंकि वो इतनी बड़ी मेहनत नहीं करते जितना बड़ा उनका सपना होता है जब भी सपना देखो तो वो तुम्हारी आफकास से बड़ा होना चाहिए और तुम्हारी मेहनत उससे भी कहीं ज्यादा बड़ी होनी चाहिए हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए और हमें कभी मुश्किलों को खुद पर हावी होने का मौखा नहीं देना चाहिए चोटी मेहनत और बड़ा रिजल्ट पाने की चाहत आपको कभी भी आगे बढ़ने नहीं देगी आपका अस्री मुखाबला खुद से है अगर आज आप खुद को गुजरे हुए कल से बहतर बना लेते हैं तो यकीन मानो काम्याबी जादा दूर नहीं जिस दिन तुमारी मेहनत तुमारे पहानों से बड़ी हो जाएगी उसी दिन ये भी डिसाइड हो जाएगा कि आपके हिस्से में कितनी काम्याबी आएगी जिनका अतीफ दुख और कठनाईयों से भरा होता है वही लोग आगे चल कर ये दिहास लिखते हैं अगर आप पीछे अपने अत्मों के निशान छोड़ना चाते हैं तो आपको उठकर रेद पर चलना भी पड़ेगा आपने चलना भी शुरू नहीं किया और बैठे बैठे ही सोच लिया रेद पर अपने निशान बनाने का जिन्दगी में कभी भी उम्मीद मत छोड़ना क्योंकि आप कभी नहीं जानते की आने वाला कल आपके लिए क्या लिकरा रहा है हम सब जानते हैं की बिना मैनत के सफलता हासिल नहीं होती फिर भी हम काम से जी चुराते हैं काम को टालते हैं और बहाने बनाते हैं मूल नहीं है, समय नहीं है और भी नाजाने कैसे कैसे बहाने बनाते रहते हैं और हर बात का एक ऐसा लॉजिक देते हैं कि बस वो काम ना करने का रास्ता मिल जाए बेंजमीन फ्रैंकलिन ने कहा था कि भगवान उसकी मदद करता है जो खुद अपनी मदद करता है अगर आप ये सोचते ही कि बिना कुछ किये आप काम्याभी पाएं जीवन के सभी सुप पाएं तो ऐसा कभी नहीं होने वाला इसके लिए तुम्हें करी मेहनत करनी पड़ेगी तब तुम्हें उसका सुप राप्त होगा याद रखो मुश्किलें हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से में ही आती है क्योंकि वो लोग ही उसे बेहतरीन तरीके से अंजाम देने की ताखत रखते है अगर आप चाहते ही कि आपने जो सपना देखा है वो पूरा हो जाए तो अपनी मेहनत और अपने सपनों के बारे में किसे को ना बताएं खामोशी से अपने लक्षे के लिए ध्यान लगा कर मेहनत करें शांती से मेहनत करें क्योंकि आप शोर मचाएंगे तो लोग आपके रास्ते में बाधा बनकर आ जाएंगे बस जाते जाते इतना ही कहूंगा कि लीडर पैदा नहीं होते वो बनाए जाते हैं और किसी चीज की तरह ये भी करी महनस से बनते हैं और ये वही कीमत है जो इसी लक्षे को हासिल करने के लिए जोकानी परती है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट स्वाक्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्स्वाइब करना ना भूलें